आपके सामने आज मैं आपके सामने एक ऐसा विशे लेके आया हूं और पिछले कुछ दिनों से हम इसी के इसी विशे के बाद कर रहे हैं जिससे हम गोचर कहते हैं ट्रांजिट कहते हैं कुछ ट्रांजिट अभी हाली में हो चुके हैं और कुछ ट्रांजिट जो बहुत इंपॉर्टन है होने को जा रहे हैं उन में से एक ट्रांजिट जो है वो 31 अगस्ट को होने जा रहा है अब ये कोई राशी परिवर्तन तो नहीं लेकिन राशी परिवर्तन भी है लेकिन उससे ज्यादा वो एक नक्षित्र परिवर्तन या एक गोचर ट्रांजिट है जो के मंगल का है जो मंगल अस्त अब अस्त है और वो 31 अगस को वो उत्रा फालगुनी नक्षित्र में प्रवेश करने जा रहे है उत्रा फालगुनी नक्षेत्र के जो स्वामी है जो लॉड है वो है सूर्य उत्रा फालगुनी में ये 31st यानि के 31 अगस को ये प्रवेश करेंगे और 21 सप्टेम्बर तक यहां रहेंगे और जैसे के आप सभी लोग जानते हैं या नहीं जानते तो बतादू के हर एक नक्षेत्र के में चार चरना होते हैं जिसे हम पदाज भी कहते हैं एक पदा जो सिहराशी में पढ़ता है और बागी के तीन जो हैं वो कन्या राशी में होते हैं 6 सप्टेंबर तक मंगल अस्त उत्रफालगुनी में ही रहते हुए सिहराशी में रहेंगे क्योंकि वो पहले चरना में होंगे तो जादा तर जो उर्जा होगी वो सूर्य की होगी लेकिन उसके उपरांद 6 सप्टेंबर के बाद ये कन्या राशी में जब प्रवेश करेंग तो एक बुद्धीमान जो ग्रह है जिसे हम बुद्ध कहते हैं उनके राशी में प्रवेश करेंगे और सारी की सारी उर्जा वो वहीं से अर्जित करेंगे अब हमें समझ रहा है कि यह उत्रा फाल्गुनी नक्षेत्र है क्या तरह उत्रा फाल्गुनी नक्षेत्र एक ऐसा नक्षेत्र है जिसमें एक दोस्त है जिसमें आप इस नक्षेत्र का जो चिन है वो है एक बेड यानि कि एक पलंग जिसके दो पाए जो होते पीछे के यानि कि आप आराम से ठके पे सोय हो मत्व है इसको हम भूते हैं अंग्रिजी में लेड बैक यानि कि आराम से सोया हुआ एक विक्ति यहाँ पर यह व्यक्ति मस्ती करना चाहता है प्यार करना चाहता है इसका एक बहुत अच्छा दोस्त है वो दोस्त जिससे यह प्यार करता है उस तक वो मेसेज लेके जाता है जिसको हम आर्यमन कहते हैं और फिर इस तरह की एनरजी है और क्योंकि मंगल इस एनर्जी में उतर रहे हैं यारी कि उत्रा फालगुनी में उतर रहे हैं आपको पताए कि मंगल क्या है मंगल एक सेना पती है मंगल एक पुलीस वाला है मंगल उर्जा है मंगल एक्षिन वाला प्लैनेट है मंगल धातो को रिप्रेजन करता है मंगल रक्त को रिप्रेजन करता है मंगल उसे हम कहते हैं न वेपिन्स को यह करता है अब ऐसा मंगल जो इस तरह की नेचर लेकर के इस नक्षित्र में उतर रहा है और वो भी तब जब वो अस्त है कि क्या बताना चाहरा है मैं थोड़ी दिर के लिए अब बता दू कि मैं किसी भी एक राशी पे बात नहीं कर रहा हूं लेकिन इन जनरल हम क्या सोच सकते हैं थोड़ी दिर के लिए सोच रो कि एक जमान है एक आर्मी का कोई व्यक्ति है या पुलिस वाला है या पॉलिटिशन है यहां पर उसको उसका जो रुत्बाा है उसका जो रुत्बा है उस्का चाफ से अगर यह नक्षेतर में प्रवेश करेंगे मंगल तो क्या होगा कभी यह बहुत अच्छा भी होता है जीसे कि अगर आपके घर में आपके पिता या आपका कोई भाई या आप खुद घर में बहुती रुतबा रखते हो तो अब थोड़े दिनों के लिए आपको थोड़ासा ऐसा लगेगा कि नहीं यार में को थोड़ा सा लोगों से बैठ करके बाते करनी चाहिए, थोड़ा प्यार महबत से बाते करनी चाहिए, अगर relation में कोई थोड़ा सा वो है, तो उसमें भी आपको थोड़ी सी smoothness नजर आएगी, अगर आपका कारोबार partnership में है, और partnership में आपको पता है, वो ता सा एक ऐसा attitude कर लें, जिसमें हम थोड़ा सा, अब सोच लो कि मैं एक border पर खड़ा हूँ, और मेरा काम है कि मैं आख न जपकूँ और मेरा निशाना बना रहा है, अगर ऐसा जवान, ऐसा विक्ती अगर थोड़ी दिर के लिए मौज में आ जाए, मस्ती में आ जाए, सो जाए तो क्या हो सकता है, सोच के देखू आप, क्या हो सकता है, ऐसी कुछ बात मैं नहीं कहरा होगी, लेकिन ऐसी चीजें आसपास हो सकती है, हम ये भी समझना है, कि 31 से लेकर के 21 सप्टेंबर तक, ये मंगल जो अस्त है, ये मंगल जो अब उत्रा फालगुनी में है, इसी के दौरान 14 सप्टेंबर को जो होने जा रहा है, ये बहुत महत्वका है, गुरू जो के ज्ञान के स्वामी है, गुरू जो विस्तार करते हैं, गुरू जिसे हम अपने अर्थ वेवस्ता से जोड़ते हैं, जिन्दगी में जितना भी वो तेना एक ऐसे ग्रह जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए, वो आज वकरी चल रहे हैं, वकरी चलते चलते ये 14 सप्टेंबर को ये फिर से प्रवेश कर जाएंगे मकर राशी में, जहांपर शनी देव बैठे हैं, शनी देव शिरवण नक्षित्र में हैं, ये धनिस्टा नक्षित्र में अभी भी है, लेकिन वो धनिस्टा के नक्षित्र के अंदर रहेंगे, गुरू मकर राशी में नीच के कहलाए जाते हैं, यहां पर मैं आपको एक बात और बता दूँ, ये सिर्फ मेरा अनुमान है, मैं ये बात नहीं कह रहा कि इसा हो सकता है, और अगर ऐसा होने को भी है, तो मैं ये परातना करूँगा कि भगवान करे कि मेरी ये जो बात है, ये 100% गलत ही थाबित हो, जब COVID-19 की शुरुवात में हमने देखा था, जब ये पीक पे आये थे, तब मैंने नोट किया था, ये मेरा अपना अनुमान था, और बाकी के कुछ लोगों को, जिनको मैं हमेशा कंसर्ब मेरे कोई मित्र है, हमने ये देख पाया था कि जब भी शनी और गुरु की यूती हुई थी, कंजंशन हुआ था, जो अभी फिर होने जा रही है, 14 सप्टेंबर को, तो मैं इसको जोड़के देख रहा हूँ कि क्या ये कोरोना का या COVID का थर्ड फेस को बढ़ावा दे सकता है, क्या ऐसा हो सकता है, जहां पर मंगल भी अस्त पड़े हुए है, राहु देखिए, जिस अभी भी राहु उसी जगह पर है, जहां पर पूरे COVID के टाइम पर राहु राहु वहीं पर बिशब राशी में ही थे, और वो कृतिका नक्षितर में आ रहे हैं, इसी लिए मैं कह रहा हूँ कि ये एक खाली एक अनुमान है, और भगवान करें कि ये बात बिल्कुल ही गलत सावित हो, मुझे खुशी होगी इस बात की, अब आपके लिए जो काम में देने जा रहा हूँ वो ये है, कि आपकी कुंडली में, ये मैंने बिल्कुल ब्लैंक रखी हुई है, आप अपनी कुंडली पाच्छे कहां दिखा हुआ है, ये मंगल यहां से यहां जा रहा है, देखिए, वो जो दो घर होंगे, उसी में सारा खेल होगा आपके साथ में, आपको यही देखना है, मतब मान लो कि चलो, पहला गर जो है, वो आपका खुद का अस्तत्व है, दूसरा जो है, वो पिकरम भाव है, भाई बेनों का है, मित्रों का है, परोजियों का है, चौता भाव आपके मा का है, प्रोपर्टी का है, लैंड का है, आप देखिए, कहां पर यह एक चीज होने जा रही है, उसी से आपको अनुमान लगया कि कहां पर, मैं आपको इतना बता दूं कि मंगल अस्त के होकर के इस नक्षेत्रम में उतर रहे हैं ये नक्षेत्रम बहुत अच्छा है मंगल के सौभाव से ये मैच नहीं करता ये मेल नहीं खाता ये मैं मात को मानता हूँ लेकिन फिर भी आप देखोगे इसमें काफी कुछ समझ में आएगा आस पास की कुछ चीजने जब आप देखोगे तो आपके definitely समझ में आएगा कि मैंने जो कहा था इस वीडियो को जरूर बुक मा कर लीजेगा और फिर मुझे बताइए कि अच्छा हुआ था या नहीं हुआ था और जरूर कमेंट भी डालिएगा इस वीडियो को अगर आप लाइक करते हैं तो इसको लाइक भी कीजिए शेयर भी कीजिए मेरे से चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है अब तक तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजे और अगर आप मेंसे कोई भी मुझसे संपर साथना चाता है किसी भी कारण से तो मेरे description box में मेरा phone number है WhatsApp number भी है calling number भी है और साथ साथ में मैंने अपना email ID भी डेल डाल के रखा हुआ है चलो फिर देखते हैं कि 31 से लेकर के 21 सप्टेंबर के बीच में क्या होने जा रहा है उसके बीच में और बहुत से और गोचर बहुत से ट्रांजिट्स हैं इस पर मैं समय समय पर आपको अपडेट करता रहा हूँगा थैंक्यू सो मुच